Gyanvapi masjid के अंदर shivling मिलने के बाद पूरे देश में बवाल मच चुका है। लगातार हिंदू संगठन की ये मांग थी कि मस्जिद को खोदा जाए, उसका survay किया जाए, लेकिन survay के दौरान जो चीज़ें आई वो चीज़ वाकई में लोगों को हैरान कर रहा है। मैं आज आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से shivling मिलने के बाद लगातार कई राजनीतिक पार्टियां और संगठन विवादों के घेरे में आ गए हैं और लगातार बयानबाजी कर रहे हैं। दोस्तों, ओवैसी ओवैसी का बयान किस तरीके का होता है पूरी दुनिया को पता है। लगातार वो विवादित बयानों के लिए जाने जाते हैं। ओवैसी ने एक ऐसा बयान दिया है जिसको लेकर पूरे देश में बवाल मच चुका है और पलटवार में किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने भी एक बड़ी बातें कही है, ये भी आपको देखना और जानना जरूरी है। इसके साथ साथ मैं आपको दिखाऊंगा कि मस्जिद के अंदर shivling तो मिला है, shivling के अलावा एक ऐसी चीज मिली है जिस पर पूरे देश में बवाल छिड़ गया है। दोस्तों, ओवैसी ने साफ तौर से अपने बयान में कहा कि हम बाबरी मस्जिद को तो खो दिए, लेकिन इस वाले मस्जिद को बिल्कुल भी नहीं खोने देंगे। और उसके बाद लोगों में वो कई भ्रामक बातें बोलकर जहर घोलने का काम कर रहे हैं। दोस्तों, shivling मिलने के बाद ये पहला वीडियो है जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। वीडियो में साफ तौर से दिखाई दे रहा है मस्जिद में मिले हुए shivling के पास नाग प्रकट हुए हैं। जी हां, इंटरनेट पर वायरल खबर में इस बात का दावा किया जा रहा है कि ये वीडियो उसी मस्जिद के अंदर का है, ये shivling उसी मस्जिद के अंदर का है और shivling पर किस तरीके से नाग प्रकट हुए हैं मैं आपको फुल वीडियो दिखाने जा रहा हूं। दोस्तों, इस देश में शुरुआती दौर से ही हिंदू धर्म पर टारगेट किया गया है। भारतीय मंदिरों को तोड़ा गया और वहां पर मुस्लिम शासकों ने मस्जिद बनाने का काम किया, लेकिन अब दुनिया जाग चुकी है। लगातार इस बात का जो डिमांड चल रहा है कि उन तमाम मस्जिदों और मुस्लिम के द्वारा बनाए गए भवन का survay किया जाए जिस पर उनको शक है। लगातार यही मांगे चल रही है। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से ताजमहल मामले में भी यही मांग चल रही है और gyanvapi masjid में भी यही मांग चली थी और survay हुआ और चीजें सामने आ गई। दोस्तों, यही वो तस्वीर है जिसको दिखाकर इंटरनेट पर इस बात का दावा किया जा रहा है कि यह मस्जिद के अंदर की तस्वीर है जहां पर shivling के पास नाग देवता प्रकट हुए हैं। दोस्तों, इसकी हमने पड़ताल की। इस पड़ताल में यह बातें सामने आई कि तस्वीरें उस मस्जिद की जरूर है, लेकिन मस्जिद वाली तस्वीर में नाग की कहीं ओरिजिनल तस्वीर नहीं है। बताया जा रहा है कि यह फोटोशॉप्ड है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, आगे के अपडेट के लिए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।